हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज मैं मेरी एक प्लांट है क्रोटोन के प्लांट जो फाइव फीट से भी ज़्यादा बड़ा हो चुका है, उस प्लांट को आज मैं रिपोर्ट करने वाली हूँ। तो वही आज आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ कि मैं कैसे रिपोर्ट कर रही हूँ। लेकिन उस प्लांट को दिखाने से पहले मेरा मन चाहा कि मैं आपको थोड़ा मेरी कोलियास के प्लांट दिखा दूँ। ये एक बहुत प्यारा सा प्लांट है और लिप्स का कलर कितने सुंदर है देखिए। काफ़ी टाइप्स के मेरे पास है, बस आपको चार ही प्लांट आपको दिखाई। तो चलिए अब क्रोटोन प्लांट के पास। तो फ्रेंड्स, ये है मेरा क्रोटोन प्लांट और मेरे ऐसे बहुत सारे व्यूअर्स हैं जिनको मेरा ये क्रोटोन प्लांट बहुत पसंद आता है। और ये प्लांट जिस पॉट में लगा हुआ है, दो साल से है उसी पॉट में तो मैं आज इसको फाइनल पॉट में रिपोर्ट कर दूँगी। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, दूर से आपको थोड़ा दिखा दूँ, देखिए ये काफ़ी बड़ा मेरा ये प्लांट है। तो मैं अब इसको पॉट में से निकालूँगी और गार्डन में जो भी काम होता है सारा काम मैं करती हूँ। और पॉट में देखिए, इस पॉट में मैं रिपोर्ट करूँगी। तो ड्रेनेज होल को मैंने कवर करने के लिए ठीकरी और छोटे छोटे स्टोन को रखा है। यहाँ पर मैंने पॉटिंग मिक्स रेडी करके रखा है। तो यही मैं काम करने वाली थी, सोचा आपके साथ भी मैं शेयर करूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने प्लांट्स को पॉट में से निकाला है और मुझको बहुत मेहनत लगी ये काम करते हुए, क्योंकि आप देख सकते हैं कि काफ़ी बड़ा प्लांट है और बहुत केयरफुली मैंने ये किया है कि मेरे प्लांट्स के रूट्स बॉल को डिस्टर्ब ना हो, मतलब कोई प्रॉब्लम ना हो। और जब मैंने रिपोर्ट किया था ना उस पॉट में, तब कुछ ठीकरी रखा था ड्रेनेज होल को कवर करने के लिए। तो जब भी हम कोई प्लांट को ना दूसरी बार फिर रिपोर्ट करते हैं तो इसी तरह से जो नीचे ठीकरी लगे हुए होते हैं ना, उसको हटाकर लगाना चाहिए। तो मैंने सारे को हटा दिया है। तो इस पॉट में बस थोड़ा सा मैंने जो मिट्टी है नीचे से ठीकरी को निकाला और मिट्टी को थोड़ा सा नीचे से हटाकर फिर पॉट में मैंने प्लांट्स को रख दिया। और ये मेरी पॉटिंग मिक्स है फ्रेंड्स, इसमें गार्डन सॉइल और सैंड और किचन वेस्ट कंपोस्ट, गोबर की खाद, नीम केक और फंगिसाइड मैंने मिक्स किया है। तो प्लांट्स को अब मैं अच्छे से इसमें लगाने के बाद आपको दिखाती हूँ। तो बस देखिए फ्रेंड्स, मैंने प्लांट्स को अच्छे से रिपोर्ट कर दिया है और मुझको बहुत अच्छा लग रहा है कि मेरे, मेरा ये इस वाले प्लांट को मैंने रिपोर्ट कर दिया है। और मैं थोड़ा सा अब इसमें पानी दे रही दे दूँगी, दे रही हूँ देखिए। और जब भी कोई प्लांट को हम रिपोर्ट करते हैं तो अच्छे से पानी देना चाहिए ताकि ड्रेनेज होल से थोड़ा पानी ड्रेन आउट हो जाए। तो मैंने थोड़ा सा पानी दिया है फ्रेंड्स, क्योंकि मिट्टी काफ़ी गीला है और हमारे यहाँ रोज़ बारिश हो रही है, तो थोड़ी देर बाद लगता है बारिश होगी, तो तब मैं थोड़ा बारिश का पानी देने के लिए अब मैंने थोड़ा सा ही पानी दिया है। और देखिए ये मेरा प्लांट का रिपोर्टिंग का काम हो गया है, रिपोर्ट कर दिया है प्लांट को। तो यही आपके साथ शेयर करना था फ्रेंड्स। मेरा प्लांट अच्छा लगा तो लाइक करना। Okay bye.